Hi friends, QA Peddia में आपका स्वागत है और यह है हमारा blog Q A Pedia dot com. आज जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो है JavaScript tutorial anonymous functions in JavaScript. और जो सब टॉपिक्स हम कवर करेंगे वो है what is anonymous function, what is a normal function, what is anonymous function, types of anonymous function, और उसके बाद हम चार टाइप के एनोनिमस फंक्शन देखेंगे और फिर समरी ऑफ द सेशन। तो स्टार्ट करते हैं। What is anonymous function? So anonymous function is a type of function which has no name. Anonymous function एक ऐसा फंक्शन होता है जिसका कोई नाम नहीं होता है, जिसका कोई आइडेंटिफायर नहीं होता है। तो फिर हम एनोनिमस फंक्शन को डिफाइन कैसे करते हैं, डिक्लेयर कैसे करते हैं या उसे हम कॉल कैसे करते हैं? तो वो अगर हमें देखना है तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक नॉर्मल फंक्शन का एग्जाम्पल देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले एक नॉर्मल फंक्शन का एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो हम ये देखते हैं कि एक नॉर्मल फंक्शन का डिक्लेरेशन, उसकी डेफिनेशन और उसकी कॉलिंग हम कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम एक कीवर्ड लिखते हैं, इसको हम कहते हैं फंक्शन। तो हमने वो कीवर्ड यहाँ लिखा। उसके बाद हम लिखते हैं फंक्शन का नाम, तो यहाँ पर हम लिखते हैं फंक्शन का नाम। उसके बाद हम लिखते हैं पैरांथेसिस, तो हम यहाँ लिखते हैं पैरांथेसिस। और उसके बाद करली ब्रेसेस के अंदर, करली ब्रेसेस के अंदर हम क्या लिखते हैं, फंक्शन की डेफिनेशन लिखते हैं। ओके, तो इस तरीके से काम करता है। सबसे पहले जो फंक्शन कीवर्ड लिखते हैं, फिर हम फंक्शन का नाम लिखते हैं, फिर पैरांथेसिस लिखते हैं, फिर करली ब्रेसेस के अंदर हम क्या लिखते हैं, फंक्शन की डेफिनेशन लिखते हैं। अब इसी फंक्शन को अगर हमें कॉल करना है तो हम क्या करते हैं, इसको हम नेम ऑफ द फंक्शन से कॉल कर सकते हैं। तो जो भी इसका नाम है उससे हम फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। इस तरीके से एक नॉर्मल फंक्शन काम करता है। तो इसको हमें काम करते हैं, इसको हम अभी हमारे कोड एडिटर में देख लेते हैं। सो, यहाँ पर हम एक नॉर्मल फंक्शन लिखते हैं। ओके, फंक्शन, फिर फंक्शन का नाम, फिर पैरांथेसिस, फिर करली ब्रेसेस, और करली ब्रेसेस के अंदर हमने फंक्शन की डेफिनेशन लिख दी। ओके, तो सबसे पहले क्या हुआ, फंक्शन कीवर्ड, फिर नाम, फिर पैरांथेसिस और फिर करली ब्रेसेस के अंदर डेफिनेशन। ओके, अब इसको अगर हम रन करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा क्योंकि हमें फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा। तो हम कॉल कैसे करते हैं फंक्शन को, इसको हम करते हैं कॉपी और यहाँ हम लिखते हैं ऐसे फंक्शन और लगाते हैं सेमी कॉलन। इस तरीके से फंक्शन को हम कॉल कर सकते हैं। अभी अगर इसको हम रन करेंगे तो यहाँ पर फाइव प्रिंट होगा। अब मान लो मैं टू प्लस थ्री की जगह पे लिख दी हूँ थ्री प्लस थ्री, तो यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, सिक्स प्रिंट होगा। इस तरीके से नॉर्मल फंक्शन काम करता है। अब एनोनिमस फंक्शन कैसे काम करता है, तो एनोनिमस फंक्शन में हमको पता है कि फंक्शन का नाम नहीं होता है तो नाम हट जाएगा। ओके, सो अब देखते हैं कि हम एक एनोनिमस फंक्शन की डेफिनेशन कैसे लिखते हैं, how to declare anonymous function और उसे हम कॉल कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वही फंक्शन कीवर्ड लिखते हैं। तो हम यहाँ पर फंक्शन कीवर्ड लिखते हैं। उसके बाद हम नेम ऑफ द फंक्शन नहीं लिखते हैं, यहाँ पर हमने कुछ भी नेम नहीं लिखा। फिर हम लिखते हैं पैरांथेसिस डायरेक्टली, तो हमने यहाँ लिख दिया पैरांथेसिस और फिर करली ब्रेसेस के अंदर, करली ब्रेसेस के अंदर हम क्या करते हैं, फंक्शन की डेफिनेशन लिख देते हैं। ओके, इस तरीके से एक एनोनिमस फंक्शन काम करता है। तो हम एक काम करते हैं, इसको लिखते हैं, हमें यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, केवल इसका नाम हटाना है और यहाँ पर हमारा एक एनोनिमस फंक्शन बन गया। पर इस एनोनिमस फंक्शन में अगर आप देखोगे ध्यान से, आइडेंटिफायर एक्सपेक्टेड है, आइडेंटिफायर ज़रूरी है, आइडेंटिफायर चाहिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अगर हमारे फंक्शन का कोई भी नाम नहीं है तो इस फंक्शन को हम कॉल कैसे करेंगे, इस टाइप के फंक्शन को कॉल नहीं कर सकते हैं। उसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक वेरिएबल असाइन कर देते हैं, एक वेरिएबल को ये फंक्शन पूरा का पूरा असाइन कर देते हैं। ओके, तो फिर क्या होगा, ये जो वेरिएबल का नाम है, इस वेरिएबल का नाम फंक्शन के नाम की तरह एक्ट करेगा। तो हम वेरिएबल कैसे असाइन कर सकते हैं, यहाँ पर हम लिख देंगे कॉन्स्ट ऐड इक्वल्स टू, और इस तरीके से अभी हमारे फंक्शन का जो नाम है वो यहाँ पर असाइन हो गया। अब हमें कोई एरर नहीं मिल रहा है कि आइडेंटिफायर एक्सपेक्टेड एंड ऑल, कुछ भी नहीं मिल रहा है। अब अगर हम इसे कॉल करना है तो हम सिंपली इस वेरिएबल के नेम के थ्रू इसको कॉल कर सकते हैं। ठीक है, रन करते हैं तो यहाँ पर हमारा फंक्शन रन हो गया। इस तरीके से एनोनिमस फंक्शन काम करता है। अब एनोनिमस फंक्शन का एक और यूज़ होता है और वो ये होता है कि हम एक एनोनिमस फंक्शन को एज एन आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं एक हायर ऑर्डर फंक्शन को। तो हायर ऑर्डर फंक्शन क्या होता है, हायर ऑर्डर फंक्शन एक फंक्शन होता है जो एक या ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स लेता है एज अ फंक्शन। फंक्शन में हम हायर ऑर्डर फंक्शन में एक फंक्शन को आर्ग्यूमेंट के तौर पे पास कर सकते हैं, एक फंक्शन, दो फंक्शन, जितने भी हमें पास करना है। तो हमने कुछ हायर ऑर्डर एरे फंक्शंस अपने प्रीवियस सेशंस में देखे थे और हमने वहाँ पर देखा था कि हम एक एनोनिमस फंक्शन एक हायर ऑर्डर एरे फंक्शन में कैसे देख कैसे पास करते हैं। तो हम एक काम करते हैं, हम वो एग्जांपल एक बार फिर से देखते हैं। इस बार हम एग्जांपल लेंगे फॉर ईच लूप का या फॉर ईच मेथड का। फॉर ईच भी एक हायर ऑर्डर फंक्शन है। ओके, तो ये फॉर ईच एक हायर ऑर्डर अरे फंक्शन है। सबसे पहले हमें एक अरे डिक्लेयर करना होगा, तो हम इसको करते हैं, काम करते हैं, यहाँ पर डिक्लेयर करते हैं। तो ये हो गया हमारा अरे। अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर लिख देते हैं अरे एलिमेंट्स आर और उसके बाद हम लिख देते हैं नम, हो गया। अब इसको अगर हम रन करेंगे तो हमारे सारे के सारे एरे एलिमेंट्स काम प्रिंट हो रहे हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें एक हायर ऑर्डर एरे फंक्शन के अंदर एक एनोनिमस फंक्शन पास करना है। तो हम एक हायर ऑर्डर एरे फंक्शन लेते हैं नम डॉट फॉर ईच, ये हमने लिया यहाँ पे। ये फॉर ईच एक हायर ऑर्डर फंक्शन है, इसके अंदर एक एनोनिमस फंक्शन हम पास करते हैं। तो एनोनिमस फंक्शन जो था हमारा वो कैसा था, वो इस टाइप से कुछ था, राइट। तो हम इसको पास कर सकते हैं, पर यहाँ पर क्या होगा, हमें एक आर्गूमेंट पैरामीटर वाला एनोनिमस फंक्शन चाहिए। तो हम एक पैरामीटर वाला एनोनिमस फंक्शन पास करेंगे। वहाँ लिखेंगे हम फंक्शन और वहाँ पर हम लिख देंगे एक ए, और फिर यहाँ पर हम console dot log A cross A. तो ये जो ए है ये एलिमेंट ऑफ द एरे है, तो हम इस लूप में या इसमें एक एलिमेंट ऑफ द एरे को पास कर रहे हैं। ओके, सो देखते हैं ये किस तरीके से काम करता है। इसको रन करेंगे, सबसे पहले एरे के एलिमेंट्स प्रिंट होते हैं, फिर एरे का एक एक एलिमेंट जो है उसका स्क्वायर प्रिंट होता है, क्योंकि हम यहाँ क्या कर रहे हैं, एरे के एलिमेंट को पास कर रहे हैं और उसको उसी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, उसका स्क्वायर निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर थ्री का स्क्वायर नाइन प्रिंट होता है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्रिंट होता है, वन का वन होता है, टू का स्क्वायर फोर और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्रिंट होता है। इस तरीके से हमारा एनोनिमस फंक्शन जो है हायर ऑर्डर अरे फंक्शन में एज एन आर्ग्यूमेंट भी पास होता है। अब हम देखते हैं types of anonymous function. So जो हमारे एनोनिमस फंक्शन होते हैं वो चार टाइप के हैं। Anonymous function with no parameters and no return type, anonymous function with parameters and no return type, anonymous function with no parameters but with return type, and anonymous function with parameters and with return type. Okay, so सबसे पहला वाला एग्जांपल जो है anonymous function with no parameters and no return type, ये इस टाइप का एग्जांपल है, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं इस पर्टिकुलर सेशन में, तो इसको फिर से देखने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। इस टाइप से हम एक एनोनिमस फंक्शन लिखते हैं और इस तरह से उसको हमें हम कॉल करते हैं। फिर आता है anonymous function with parameters and no return type. तो same to same anonymous function जो है यहाँ पर जो हम लिख रहे थे उसमें यहाँ पर पैरांथेसिस के अंदर जो है हम पैरामीटर्स पास करते हैं, पैरामीटर्स लिखते हैं और उसके बाद उन्हीं पैरामीटर्स को यहाँ पर हम क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। और जब हमें कॉल करना होता है तो यहाँ पर हम पैरामीटर्स को पास करते हैं कॉल करते टाइम पे भी। ओके, सो काम करते हैं, ये हम लिखते हैं अभी। तो हम लिख रहे हैं anonymous function with parameters और यहाँ पर हम लिखेंगे console dot log a plus b और इस फंक्शन को हम बोलेंगे वेरिएबल असाइन करो कांस्टेंट ऐड इक्वल्स टू ये, और जब इसे हमें कॉल करना होगा तो हम इसे इस तरह से कॉल कर लेंगे। ओके, तो रन करेंगे तो यहाँ पर ये two plus three five print करेगा। अब अगर टू की जगह पे मैं थ्री दे दूँ तो ये three plus three six print करेगा। अब यहाँ पर अगर मैं थ्री थ्री की जगह थर्टी दे दूँ तो ये थर्टी थ्री प्रिंट करेगा, थर्टी प्लस थ्री। यहाँ पर भी अगर थर्टी दे दिया तो ये सिक्सटी प्रिंट करेगा। और इस तरीके से सारे हमारे एनोनिमस फंक्शन काम करेंगे with parameters and no return type. अब यहाँ पर जो एग्जांपल हमने देखा, यहाँ पर दो पैरामीटर्स थे। हम एक एग्जांपल देखते हैं जिसमें केवल एक ही पैरामीटर होगा। ओके, तो वो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम केवल एक ही पैरामीटर पास करते हैं ए, और यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम इसको ही मल्टीप्लाई कर देते हैं ए इंटू ए, और बिकॉज हम इसका मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं तो इसको हम क्या कर देंगे, स्क्वायर, इसका नाम रख देंगे स्क्वायर, और वही हमें कॉल करना होगा फिर, तो ऐड की जगह पे हम स्क्वायर कॉल करेंगे और हम एक ही पैरामीटर देंगे। तो हमने दे दिया थ्री, तो यहाँ थ्री देंगे तो थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, फिर अगर थ्री की जगह फाइव कर दिया तो फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, फाइव की जगह फिफ्टी कर दिया तो फिफ्टी का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। इस तरीके से हमारा anonymous function with one parameter काम करता है। और ये जो anonymous function with one parameter वाला एग्जांपल है, इस टाइप का एनोनिमस फंक्शन हम higher order array function for each में पास करते हैं। हमने एग्जांपल देखा था जिसमें हमने एक अरे लिया था और फॉर ईच फंक्शन में हम एक anonymous function with one parameter pass कर रहे थे। सेम टू सेम वही हम यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर फॉर ईच फंक्शन में एनोनिमस फंक्शन हम पास करते हैं। कैसे करते हैं, हम एक काम करते हैं, एक एरे लेते हैं, हम इसको कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल सी, यहाँ पर हमने इसको कॉपी किया। अब इस पर्टिकुलर अरे के ऊपर हम क्या करेंगे, num num dot for each चलाएंगे और वहाँ पर एक पैरांथेसिस के अंदर, इस पैरांथेसिस के अंदर हम क्या कर सकते हैं, ये पूरा का पूरा एनोनिमस फंक्शन उठा के हम यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं। That's it. Okay, और अब अगर इसको हम रन करेंगे ना तो सबसे पहले हमें ये 50 का स्क्वायर प्रिंट हो रहा है 2500, फिर हमने जो अरे है उसको प्रिंट कराया और उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, अरे के एक एक एलिमेंट को फॉर ईच फंक्शन में हम यहाँ पर एनोनिमस फंक्शन में पास करवा रहे हैं और उसका हम स्क्वायर निकाल रहे हैं। तो सबसे पहले थ्री जा रहा है, थ्री का स्क्वायर नाइन, फिर हमारा फाइव जा रहा है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फिर वन का वन, टू का फोर एंड फोर का सिक्सटीन। इस तरीके से हम पास कर रहे हैं यहाँ पे।
फिर आता है हमारा anonymous function with no parameters but with return type. तो हमारे पास एक, अब हम ये टाइप देखेंगे जिसमें हम कोई पैरामीटर पास नहीं करते हैं बट return type कुछ ना कुछ होती है उसकी। सो, ये हम हटा देते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, हम कोई पैरामीटर पास नहीं करेंगे बट हम क्या करेंगे, एक रिटर्न कीवर्ड यूज़ करेंगे, रिटर्न, और वो रिटर्न कीवर्ड क्या करेगा, कुछ ना कुछ वैल्यू को रिटर्न करेगा। तो मान लो हम टू प्लस थ्री को रिटर्न करते हैं और यहाँ पर हम लिख देते हैं ऐड। तो ये एक फंक्शन हम लिख रहे हैं ऐड, जिसमें हमारे पास कोई पैरामीटर नहीं है बट कुछ ना कुछ return type है। ओके, अब इस फंक्शन को अगर हमें कॉल करना है तो हम क्या करेंगे, सिंपली ऐड लिख देंगे और ये कॉल हो जाएगा। ओके, रन किया। अब ये फंक्शन तो कॉल हो गया बट यहाँ पर हम कंसोल में कुछ भी प्रिंट नहीं हो रहा है। तो क्योंकि यहाँ पर हम प्रिंट नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर वैल्यू रिटर्न कर रहे हैं। तो जब भी फंक्शन में हम वैल्यू रिटर्न करते हैं तो उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्टोर करेंगे। तो यहाँ हम लिख देंगे const sum is equals to add, और फिर उसके बाद इस सम को हम क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे console dot log sum and that's it. यहाँ पर हमारी two three plus two, two plus three की वैल्यू प्रिंट हो रही है। अब अगर यहाँ पर हम टू प्लस थ्री की जगह पे थ्री प्लस थ्री कर देंगे तो ये सिक्स प्रिंट करेगा। और अगर हम कुछ और वैल्यू चेंज करना चाहें, लाइक थर्टी प्लस थर्टी करना चाहें तो वो भी हम कर सकते हैं। थर्टी प्लस थर्टी हमारा सिक्सटी प्रिंट करेगा। अभी हम देखते हैं anonymous function with parameters and with return type. So return type तो रहेगा, साथ में पैरामीटर्स भी रहेंगे। सो मान लो हम दो पैरामीटर्स पास करते हैं ए बी, और यहाँ पर हम क्या करते हैं, दोनों को ऐड करते हैं ए प्लस बी। कुछ भी फंक्शन, कुछ भी ऑपरेशन करेंगे उनके ऊपर, तो जब भी हम कॉल करेंगे ऐड फंक्शन को तो उसके लिए हमें कुछ पैरामीटर्स पास करने होंगे। तो हम पास करते हैं फोर कॉमा फाइव, और फिर जो भी वैल्यू यहाँ से आएगी उसको इस वेरिएबल में स्टोर करके यहाँ पर प्रिंट करेंगे। तो रन करते हैं, यहाँ पर नाइन प्रिंट हो रहा है। अब अगर फोर फाइव की जगह पर मैं फोर्टी और फिफ्टी प्रिंट कर दूँ, पास कर दूँ, तो मैं वो भी कर सकता हूँ। यहाँ पर नाइन्टी पास हो, नाइन्टी प्रिंट हो रहा है। अब ये पर्टिकुलर जो फंक्शन था वो दो पैरामीटर्स के साथ एग्जाम्पल एग्जाम्पल था, और हम एक ऐसा एग्जाम्पल देख सकते हैं जिसमें केवल एक ही पैरामीटर हो, तो वो भी हम यहाँ देख सकते हैं। ए की जगह पे, ए बी की जगह पे ओनली ए, और यहाँ पर हम कर देंगे ओनली वन पैरामीटर पास करेंगे, और यहाँ पर हम एक काम करेंगे, स्क्वायर लेंगे यहाँ पर भी, और हम इन दोनों को a multiplied by a, that's it.
या दैट्स इट. इस तरीके से हमारा एक function with parameters and with return type with only one parameter will work. तो इसको हम रन करते हैं। अभी 40 पास किया तो 1600 आया। अगर मैं ओनली 4 पास करूँगा तो 16 आएगा। अब अगर मैं यहाँ पर 4 की जगह 9 पास कर दूँ तो 9 का स्क्वायर 81। इस तरीके से हमारा anonymous function with parameters and return type काम करता है। अब इस टाइप का जो एग्जांपल है जिसमें हमारे पास एक पैरामीटर होता है और कुछ ना कुछ return type भी होती है, ये एक anonymous function as an argument to an higher order array function में भी पास कर सकते हैं। मैप एक ऐसा फंक्शन होता है जिसमें हम इस टाइप के एनोनिमस फंक्शन को पास कर सकते हैं क्योंकि इसकी कुछ ना कुछ return type है। ओके, तो हम एक काम करेंगे, हम एक एरे लेते हैं। यहाँ पर हमने सॉरी यहाँ पर हमने एरे लिया और उसके एरे की प्रिंट कराया। फिर हम करेंगे आइटम्स डॉट मैप और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये पूरा का पूरा जो फंक्शन है एनोनिमस फंक्शन वो यहाँ पर लाके पास कर देंगे। That's it. ये पास करेंगे और उसके बाद अगर हमें अब ये कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न कर रहा है, तो क्योंकि ये वैल्यू रिटर्न कर रहा है तो हमें उसे किसी ना किसी वेरिएबल में स्टोर कराना होगा। तो हम इसको स्टोर करा देंगे कॉन्स्ट एस वन में और उसके बाद हम एस वन को प्रिंट करा देंगे console dot log S one. हो गया या ओके। अभी इसको रन करते हैं हम। तो सबसे पहले हमने जो फंक्शन रन किया था स्क्वायर, स्क्वायर में अगर हम 9 पास करते हैं तो उसका स्क्वायर होता है और 81 प्रिंट होगा। फिर हमारे पास एक अरे थी, हमने उस अरे को यहाँ प्रिंट करा दिया, फिर सारे ओरिजिनल अरे। उसके बाद इस पर्टिकुलर अरे के ऊपर हमने एक मैप फंक्शन चलाया जिसमें एक एनोनिमस फंक्शन पास किया। वो एनोनिमस फंक्शन क्या कर रहा था, हर एक एलिमेंट को स्क्वायर का स्क्वायर निकाल रहा था और एक न्यू अरे क्रिएट कर रहा था जिसमें ये स्क्वायर, जिसमें एलिमेंट्स जा रहे थे। तो जो नया अरे आया है उसमें जो भी एलिमेंट्स हैं वो पुराने एलिमेंट के स्क्वायर हैं, जैसे 3 का स्क्वायर 9 है, 2 का स्क्वायर 4 है, 5 का स्क्वायर 25 है और 6 का स्क्वायर 36 है। इस तरीके से हमारा anonymous function with return type and with parameters as an argument भी पास होता है।
सो, आज के सेशन में हमने ये सारी चीज़ें कवर की हैं। अब अगर हम इस सेशन की समरी देख लें तो हमने जो टॉपिक्स आज कवर किए हैं वो कौन क्या क्या हैं? What is anonymous function, what is a normal function, anonymous function and then types of anonymous function. ये चार चीज़ें कवर की हैं। अगले सेशन में हम एरो फंक्शन कवर करने वाले हैं। Okay, arrow arrow function in our next session. Arrow function बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है Javascript में, और अगर हमें एरो फंक्शन को ईजीली समझना है तो हमें एनोनिमस फंक्शन समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हमें एनोनिमस फंक्शन समझ में आ गया तो एरो फंक्शन समझना बहुत ईजी हो जाता है हमारे लिए। इसीलिए हमने एनोनिमस फंक्शन को पहले कवर किया है और नेक्स्ट सेशन में हम एरो फंक्शन को कवर करेंगे। तो दैट्स इट, इतना ही है सेशन में। Thank you very much.